नाज़कर दोस्तों मैं हूलो केंदर सिंग और क्राइम तक मैं आपका बहुत-बहुत स्वागत है और कैमरे पर मेरे साथ है सुर्भी एक बार फिर से आपको नए साल की शुप काना है और आज की जो वारदात है वो साल 2018 की है या यह कहिए कि साल 2018 का आखिर और साल 2019 की शुरुआत तो दौनों में मर्डर जो हुआ था वो साल 2018 में हुआ था और यह बड़ा अजीब केस है क्योंकि इसमें जो मरने वाला था और मारने वाले थे और मरने वाला जो था वो एक तरीके से कहा जाएगी उसकी जान नहीं निकल रही थी और जो मारने वाले थे वो तमाम जो अपने पर अथकंडे थे उसके ऊपर अपना रहे थे यानि नीन की गूलियां खिला दी फिनाईल से भरा हूँ एंजेक्शन लगा दिया उस पर भी निवरा बंदा तो उसके बाद फिर उसका गला दपा दिया कला दो दबाने से भी नहीं रा था तकिय से उसको स्मॉदर कर दिया उससे भी नहीं मरा तो उसके सर पर आयरेंग की रोड मार दी यानि कि जितना प्रयास जो थे मुझे लगता नहीं कि कोई की एंगल मारने वाला कोई भी हत्यार या कोई भी साजिश इनलों वोने इस मामले में छोड़ दियो यह केस है मुंबई के ठाणे का और ठाणे में एक अस्पताल है महां से पुलिस को एक कॉल मिली कि यहां पर एक बंदा जो है एक्सिडेंट का केस है और उसकी लाश जो है वो पड़ी हुई है और दो लोग उसको ले के आये थे और वो उस लाश को छोड़ के भाग गए पुल और इसके अलावा उसने यह भी बताया कि एक उसमें महिला थी महिला की उम्र करीबन सब 23 साल थी और एक लड़का था यंग शायद 25 साल के असपास का रहा हो तो उसनों ने बताया डॉक्टर्स को कि यह जो शक्स है इसका एक्सिडेंट हो गया था और यह सड़क किनारे हमे पूछा डॉक्टर्स ने तो इलाज हुआ यह नहीं हुआ तो उन्होंने बताया नहीं जब यह लोग अस्पताल से अस्पताल में लेकर आए इस शक्स को तब तक इसकी जान जा चुकी थी और जब हम लोग ने कहा कि क्योंकि मामला एक्सिडेंट का है तो लहाजा पुलिस क नाम सुना तो दोनों यहां से भाग लिए पुलिस को भी लगा कि हो सकता है कि एक्सिडेंट में जिनीन के सो लेकर आयों और लोग पुलिस से ड़ते भी हैं और इस वाजे से वह भाग गया हूं तो सबसे पहले तो पहचान उस बॉड़ी की करनी थी जो अस्पताल में के तौर पर करी और गोपी नायक जो था वो तीस साल उसकी उम्मर थी और यह ठाने मुंसिपल कॉर्परेशन है उसमें काम करता था और ठाने में गयमुक एक जगह है वहां पर टीम थाने मुंसिपल कॉर्परेशन के तो जब उसके घरवालों को संपर्ट किया गया तो मालूम चला उसकी पत्नी जो है उसका मोबाइल तो बंद आया हुआ है अब किसको और संपर्ट किया तो जैसे तैसे पुलिस ने जो गोपी नायक का भाई था दिलीप उसको बुलाया और दिलीप को बताया कि इस तरीके से एक्सिडेंट हुआ था तुमारे भाई का जब उसने यह बास सुनी तो उसको बड़ा अजीब लगए क्योंकि उसकी बात हुई थी और उसने यह भी बताया था कि क्या प्लान है और नहीं निकलने वाला घर से वह क्योंकि यह जो बाडी मिली थी 29 दिसंबर को मिली थी हॉस करने के लिए तो उसको बड़ा अजीब लगा और उसको लगा कि उसने बोला कि मुझे डाउट है एक बार हम लोग वह सीसी टीवी फूटेज चेक कर लेनी चाहिए जिसमें यह दोनों देख रहे हैं जो लोग इन्हें हॉस्पिटल में छोड़के गए थे गोपी को पुलि लिए नाएक पहले तो यह बता रहते हैं कि सड़क किनारे मिला अब इस पर पुलिस ने सीधा जो कोटर था वहां पर पुलिस पहूंची और जो बकान था उसको एक तरीके से उसका मुआयना करना शुरू किया और जब मुआयना शुरू किया तो पुलिस ने देखा कि बकान में काफी जगे पर खून के जो चीटे हैं वो लगे हुए थे और उन चीटों को देखके लग रहा था कि बिलकुल ताजा चीटे हैं यानि जो चीटे हैं उसको जादा वक्त नहीं हुआ शरीर से निकले हुए जो खून है और इस एक दूसरी तरफ जो लड़की थी प् विदिन 29 को यह लोग बड़ी छोड़के भागते 30-30 यानि दो दून की पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन करी और एक जिन्वरी को पुलिस ने इन दौनों को अरेस्ट कर लिया एक तो उसकी पत्नी प्रिया थी और प्रिया के साथ ही जो एक शक्स था जिसको अरेस्ट किया गया उसका नमता महेश करा ले यह महेश को पुलिस ने अरेस्ट किया और दौनों को पुलिस ठाने में लेके आई और पुश्टाच करी जहर सी बात है कि सबसे पहला शक नहीं के उबर जाता था क्योंकि होस्पिटल में गोपी की लाश को वही छोड़के गए थे लिए थोड़ा पोलियो की वजए से थोड़ा यह लंगड़ा आके चलता था और करीब नौ साल हो गये ते शादी को यानि 2011 के आसपास शादी हुई थी छे साल की बच्ची भी थी सब कुछ अच्छा खासा चला था लेकिन लगभग दो साल पहले इसकी जो मुलाकात थी वह फेस् यह सब कुछ चल रहा था गोपी को मालम नहीं था वह अपना दफ्तर जाता दफ्तर से घर यही उसका चल रहा था उसको मालम नहीं था उसकी पत्नी क्या कर रही है एक दिन यह महेश करा ले और जो प्रिया थी यह किसी मॉल में घूमने गए बंबई के और वहाँ पे गोप गोपी को दी और पताया कि इस तरीके से तुम्हारी पत्नी किसी और के साथ घूम रहे थी इस बात पर गोपी ने इसको कंफरेंट किया प्रिया को इसने बिल्कुल साफ तोर में मना कर दिया कि नहीं ऐसा कुछ नहीं है वो मेरा पुराना कोई दोस्त था वह एकदम मिल गय प्रिया के ओपर नजर रखनी शुरू कर दी और उसको ज्यादा एक तरीके से टाइट करना शुरू कर दिया जहने वह नजर रखता था कि कहां जा रही है कि से फोन पर बात कर रही है अब यह सारी जो चीजें जो पहले बिल्कुल फ्रिक्वेंटली मिलना जुलना हुआ कर जाता था तो कुछ ऐसा करें जाता था कि मालम चलता रही कि और लियुक यह कही बार फोन कर लेता था बीच में कर एक अचेक की तो पर पर वह घर जाता था तो यह सारी चीजें प्रिया को लगने लग अब यह जो जादा दिं तक तो नहीं चलेगा तो फूश उपाय किया जा जाय कि हें लोग ने ताह रूर्ट कर देदे और स्लीपिंग फिल्स की मौत हो जाएगी जी बताएंगे कि इसको बीमारी थी और बीमारी की वैसे मौत होगी और लोग विश्वाश भी कर लेंगे क्योंकि जख्म और उस तरीके का कोई निशान रहेगा नहीं तो किसी को भी शक नहीं होगा इस तरीकी की प्लानिंग नोंने करी थी कि तो 27 दिसंबर को यह जो महष ता यह यह तीन जो स्ट्रिप्स होती है है श्लीपिंग की वो ले के आया और यह स्लीपिंग पिल्स की स्ट्रिप्स जह तहीं वो तो दूपैर खाना हुआ तो धूपैर को खाने मैं पंदरार जो तो जब वह लगा प्रीया को की यह तो मर गया लेकिन और इसने अपने जो प्रेमी था महेश को फोन किया कि यह तो मर गया तुम आके एक बार चेक करो तो जब वह लौट के आया महेश आया और महेश जब चेक करना लगया तो बाड़ी में जो था मुमेंट था तो उसके बाद वह महेश जो था वहां से चला गया प्रीया के यहां से और कुछ देर बादी गोपी जो था उसको एक तरी से असर खतम हुआ नीन की गोलियों का लेकिन वह सबकॉंशियस स्टे रूम में दाखिल हुआ उसकी वाइफ से बात किया उसको देखा तब भी उसका कॉंशियस माइंड जो था वो चल रहा था और उसके बाद इसने पूशा गोपी ने उठने के बाद कि मेरे पीछे जब मैं सो रहा था तो इसने भी नहीं था तो इस्को लगा कि ऐसे काम नहीं चलेगा तो इसने फिर करीबं 20 गोलिया जो थी गोपी प्रिया नहीं इसको पहले शाम को जूस दिया था जूस में डाल एक बढ़ा कि बचल लिसे और यह हो गया और इसको यकीन हो गया कि यह बिल्कुल पूरी तरीके से बंदो कि अधिक ऌतुम ऌट्र कि जो तब हुआ इसने वाटल से है एक इन्यक्शनने भरा और गोपी उस यह तẬ भी वह पूरी नहीं हुआ था और उसको थोड़ा भगा रगा जानने यह नगती है उस किया जब तो महिश था उसका पड़िया और गला दबाने के बाद इंशिर करने के लिए एक ही मर गया है एक आयरंद की रोड ली उसके सर पर दो तीन आयरंद के रोट से वार किये और जाहिर सी बाता है कि sleeping pills फेनाइल कंजेक्शन गला दबा दिया फिर आयरंद की रोड इतना भी आदमी की जो बॉड़ी है वो जहल निवादी तो जब इनको लगा कि मर गया है तो फिर इन लोगों ने का कि अब हम इसको होस्पिटल लेके चलते हैं और होस्पिटल में बताएं है कि अगर accident का case हो कोई भी इस तरीके का होता है तो पुलिस की तरफ से नहीं डॉक्टर की तरफ से ऑस्पिटल की तरफ से पुलिस को सूचना दी जाती है जितने भी इस तरीके के legal criminal cases होते हैं यहां पर भी accident हुआ था इनको लग रहा था कि हम लेके जाएंगे और तुरहं डॉक्टर बोलेगा कि अब तो इनमें जान बाकी नहीं है और आप बॉडी जो है उसको ले जाओ इस तरीकी की प्लानिक इन लोग ने करी थी लेकिन जब यह लोग हॉस्पिटल पहुंचे और वहां पर डॉक्टर ने जब चेक अप किया और चेक अप करने के बाद बताया लोग छुपने की कोशिश कर रहे थे लेकिन बेशिकली कोई क्रिमिनल मैंडेट नहीं था इन में को उस तरीके का क्रिमिनल मैंडेट तो था लेकिन उस तरीक ऐसे कोई करायम काूल कि मदद से मातिरं जो है वहां से मौकर fot कर लिया तो कुल मिलाके एक जो परिवार था वो खतम हो गया छे साल की बच्ची अब पतनी कहां बारी मारी फिर रही होगी और यह जो दोना है महेश प्रिया इनका वक्त जेल में ही कट रहोगा तो थोड़ा भी अगर समस्दारी से काम ली जाती लिया जाता पहले तो यही है कि अगर आप किसी के साथ commitment में हो यानी committed relationship शादी कमिटेट रिलेशनशिप ही होता है कि अपने partner को कि हम लोग एक साथ चलेंगे और बीच पे टीसरा कोई नहीं आएगा यहां पे भी अच्छी-गासी नौ साल की शादी थी थी तो थोड़ा और सब्र कर ले जाता इस तरीके के रिश है ईज एक हो जो चाहिक है उन्ड़ों की तो जिर्प पता है जभी होगा उसकी जपने सेीड मैं करने से पहले से सारे फोजेंटवेंट ईवन्य-चो सोच लेने चाहिए और और आइसा लगता हों कि बहुत आसानी से निकलेगा तो मैं बतारों हम इतने में क Town पॉइंट नाइन नाइन पॉइंट नाइन नाइन पकड़े जाने के गुंजाइश होती है और बहुत कम जो होता है वह ऐसे केसे होता है जो सॉल्व नहीं होते तो ज्यादा अगर आपको अपना दिमाग लगाना है किसी को भी तो इस तरीके की चीजे में ना लगाएं कुछ कंस्ट्रक्टिव सोचिए कोई परेशानी है तो उसके तमाम रास्ते सुल जाने के तो क्राइम की तरफ मत जाए कुछ और सोचिए कुछ करिए अगर किसी मुसी